Hi everyone, welcome to exam IQ. Exam IQ की इस वीडियो में झारखंड GK से बनने वाले 1500 महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं झारखंड GK 1500 महत्वपूर्ण प्रश्न। यहाँ तो आपको 1500 प्रश्न मिलेंगे, लेकिन इस 1500 प्रश्नों के अंतर्गत कई प्रश्न छिपे हुए हैं। तो चलिए देखते हैं झारखंड GK 1500 महत्वपूर्ण प्रश्न। तो ये पार्ट टू है, इससे पहले पार्ट वन अपलोड हो चुका है, अगर आप नहीं देखें तो जाके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस सेट का पहला सवाल। तो झारखंड के किस शहर को झरनों और जलप्रपातों का शहर बोला जाता है? तो झरनों और जलप्रपातों का शहर किस शहर को बोला जाता है? तो इसका सही आंसर है रांची। तो रांची को झरनों और जलप्रपातों का शहर भी बोला जाता है। तो पलामू जनपद में मुख्य रूप से कौन सी जनजाति पाई जाती है? तो पलामू जनपद में मुख्य रूप से कौन सी जनजाति पाई जाती है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कोरवा। तो कोरवा जनजाति मुख्य रूप से पलामू जनपद में पाई जाती है। और झारखंड में टोटल जनजातियों की संख्या कितनी है? बत्तीस। इनमें से इनमें से आदिम जनजातियों की संख्या कितनी है? आठ। किस जलप्रपात को गौतम धारा के रूप से भी जाना जाता है? तो कौन से जलप्रपात को गौतम धारा जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है? और ये सवाल JPSC और JSSC दोनों में पूछा जा चुका है। तो गौतम धारा जलप्रपात के नाम से जोन्हा जलप्रपात जाना जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जोन्हा जलप्रपात। तो टेकलाल महतो किस विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते थे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो टेकलाल महतो जो है वे कौन सा विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते थे? तो मांडू रामगढ़। तो मांडू इसका सही आंसर है। एशिया का सबसे बड़ा स्टील संयंत्र किसे कहा जाता है? तो एशिया का सबसे बड़ा स्टील संयंत्र किसको बोला जाता है? बोकारो स्टील प्लांट। तो बोकारो स्टील प्लांट को एशिया का सबसे बड़ा स्टील प्लांट बोला जाता है। और बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना में कौन से देश ने सहयोग किया था? तो सोवियत संघ ने सहयोग किया था। तो बोकारो स्टील प्लांट किस देश के सहयोग से बनाया गया? बोकारो सोवियत संघ। तो किस खनिज का एकमात्र उत्पादक राज्य झारखंड है? तो कौन सा खनिज है जिसका एकमात्र उत्पादक राज्य झारखंड है? तो इसका सही आंसर क्या है? दो ऐसे खनिज हैं जिसका एकमात्र उत्पादक राज्य झारखंड है, यूरेनियम और पायराइट। तो यूरेनियम और पायराइट का एकमात्र उत्पादक राज्य झारखंड, यानी कि इसके कहने का मतलब ये है सवाल का, तो यूरेनियम और पायराइट का उत्पादन में झारखंड का एकाधिकार है। तो भारत में रसोई कोयला रिजर्व के तहत झारखंड का कितना प्रतिशत है? तो झारखंड में रसोई रसोई कोयला रिजर्व कितना परसेंट है? तो इसका सही आंसर है नब्बे परसेंट। दीपिका कुमारी ने कहाँ से प्रशिक्षण पाई है? तो झारखंड की तीरंदाज है दीपिका कुमारी, तो उन्होंने कहाँ से ट्रेनिंग ली थी? तो इसका सही आंसर है टाटा धनुर्विद्या अकादमी। तो टाटा धनुर्विद्या अकादमी से ट्रेनिंग ले चुकी ली है दीपिका कुमारी ने। और किस खेल से संबंधित है? तीरंदाज से।
बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में है? तो बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में है? तो बेतला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? लातेहार में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लातेहार। और बेतला राष्ट्रीय उद्यान भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है जहाँ पे बाघों की गणना हुई थी। और बाघों की गणना भारत में पहली बार कब हुई थी? 1932 में। जमशेदपुर किस नदी पर स्थित है? नदी के किनारे स्थित है। तो जमशेदपुर किस नदी के किनारे स्थित है ये पूछा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्वर्णरेखा। और बहुत से बुक में आपको मिलेगा खरकई नदी के संगम पे जमशेदपुर स्थित है। और इसको, इस सवाल को एक और टाइप से पूछा जाता है, तो झारखंड का कौन सा औद्योगिक शहर स्वर्णरेखा नदी के तट पे बसा है? तो जमशेदपुर होगा। तो झारखंड में बहने वाली दामोदर नदी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो दामोदर नदी को, जो झारखंड की प्रमुख नदी है, तो इसको किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है दामोदर नदी को देव नदी भी बोला जाता है, या तो इसे बंगाल का शोक भी बोला जाता है। तो बंगाल का शोक दामोदर। और झारखंड की सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन है? दामोदर नदी। तो जमशेदपुर की स्थापना किसने की थी? तो जमशेदपुर की स्थापना किसने की थी? जमशेद जी नौसेरवान जी टाटा। जमशेद जी नौसेरवान जी टाटा ने जमशेदपुर की स्थापना की थी। और स्थापना कब हुआ था? 1907 में। और किस स्थान पे हुआ था? साकची नामक स्थान पे। वही स्थान आगे चल के जमशेदपुर के नाम से प्रसिद्ध हुआ है। तोपचांची वन जीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो तोपचांची वन जीव अभ्यारण्य कौन से जिले में स्थित है झारखंड के? तो इसका सही आंसर हो जाएगा धनबाद। तो धनबाद जिले में स्थित है तोपचांची वन जीव अभ्यारण्य। और इसी अभ्यारण्य के बीच एक झील भी है जिसको हरी पहाड़ी झील के नाम से जाना जाता है। तो हरी हरी पहाड़ी झील धनबाद जिले में है तोपचांची अभ्यारण्य के बीच। जादूगोड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो जादूगोड़ा जो है यूरेनियम के खदान के लिए प्रसिद्ध है। तो सही आंसर क्या है? यूरेनियम खान। और जादूगोड़ा किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर है पूर्वी सिंहभूम जिले में स्थित है। दामोदर द्रोणी किसके किसके बीच द्रोणी बनाती है? तो इसका सही आंसर है रांची और हजारीबाग पठार के बीच दामोदर द्रोणी बनाती है। उरांव, कोरवा, पहाड़िया का संबंध किस भाषा परिवार से है? तो उरांव, कोरवा और पहाड़िया का संबंध किस भाषा परिवार से है? तो इसका सही आंसर है द्रविड़। तो द्रविड़ भाषा परिवार का से है संबंध इसका उरांव, कोरवा और पहाड़िया। तो पंचेत हाइडल पावर स्टेशन किस नदी पर स्थित है? तो पंचेत हाइडल पावर स्टेशन कौन सी नदी पर स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बराकर नदी पे।
तो Panchet hydel power station Barakar नदी पर स्थित है। झारखंड के किस जिले में ऑटो अनुषांगिक उद्योग का संकेंद्रण है? तो झारखंड में किस के किस जिले में ऑटो अनुषांगिक उद्योग का संकेंद्रण है? तो इसका सही आंसर क्या क्या हो जाएगा? पश्चिमी सिंहभूम। भारत का सबसे बड़ा उर्वरक कारखाना कहाँ स्थित है? तो भारत का सबसे बड़ा उर्वरक कारखाना कहाँ पे स्थित है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? सिंदरी में स्थित है, जिसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में, जो प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हुआ था। तो हुंडरू जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है? तो हुंडरू जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है? ये सवाल है। तो हुंडरू जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है? तो इसकी सही आंसर है चौहत्तर मीटर। जो हुंडरू जलप्रपात जो है झारखंड का दूसरी सबसे ऊंची जलप्रपात है। तो पहली सबसे ऊंची जलप्रपात कौन है? लोथ या बूढ़ाघाघ जलप्रपात। तो झारखंड में गांवों की कुल संख्या कितनी है? तो झारखंड में गांवों की कुल संख्या पूछा है, तो इसका सही आंसर है बत्तीस हजार छः सौ बीस। तो झारखंड में गांवों की कुल संख्या बत्तीस हजार छः सौ बीस और झारखंड में प्रखंडों की कुल संख्या दो सौ चौंसठ, अनुमंडलों की कुल संख्या 45 और जिलों की कुल संख्या 24 और प्रमंडलों की संख्या 5। झारखंड के किस जिले को भारत की अबरख राजधानी के नाम से जाना जाता है? तो भारत की अबरख राजधानी झारखंड का कौन सा जिला है? कोडरमा। तो कोडरमा को भारत की अबरख राजधानी के नाम से जाना जाता है। और झारखंड का कौन सा शहर कोयला नगर कोयला नगरी के नाम से जाना जाता है? यानी कि कोयलांचल के नाम से किसको जाना जाता है? धनबाद को। तो झारखंड में राज्य में कितने संसद सदस्य हैं? तो झारखंड राज्य में संसद के सदस्य कितने हैं? यहाँ यहाँ लोकसभा और राज्यसभा नहीं पूछा गया है, यानी कि संसद के कितने सदस्य हैं? तो लोकसभा के चौदह होते हैं, राज्यसभा के छः, तो टोटल मिला के चौबीस आंसर होगा इसका, क्योंकि दोनों दोनों तो सदस्य लोकसभा के सदस्य और राज्यसभा के सदस्य जो होते हैं वे संसद ही कहलाते हैं। तो संसद के कितने सदस्य हैं? बीस, लोकसभा के चौदह और राज्यसभा के छः, तो बीस इसका सही आंसर है। झारखंड की उपराजधानी कहाँ पे है? तो झारखंड की उपराजधानी पूछा गया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो दुमका। और ये सवाल JSSC एसआई में भी पूछा गया था। तो झारखंड की उपराजधानी दुमका है। और झारखंड हाईकोर्ट का खंडपीठ कहाँ पे स्थापित हो रहा है? दुमका में ही झारखंड हाईकोर्ट का खंडपीठ स्थापित हो रहा है। और कनाडा बांध दुमका जिले में स्थित है और हिजला मेला जो है दुमका जिले में ही लगता है।
ओलचिकी लिपि का आविष्कार किस जनजाति के लिए किया गया था? तो ओलचिकी चिपी ओलचिकी लिपि जो है कौन से जनजाति से संबंधित है? तो संथाल। और इस लिपि के आविष्कारक कौन है? रघुनाथ मुर्मू। तो ओलचिकी ओलचिकी लिपि के आविष्कारक रघुनाथ मुर्मू जो संथाल जनजाति से संबंधित है। तो ब्रिटिश द्वारा तिलका मांझी को कब फांसी दी गई? तो तिलका मांझी को फांसी कब दिया गया था? तो इसका सही आंसर है सत्रह सौ पचासी में ब्रिटिश द्वारा तिलका मांझी को फांसी दिया गया था। कहाँ पे? भागलपुर, भागलपुर में। और, और जिस पेड़ पर लटकाया था वो पेड़ कौन था? बरगद का पेड़। झारखंड में यूल रूल, यूल रूल कब लागू हुआ था? यूल रूल अठारह सौ छप्पन जो लागू हुआ था वो किस क्षेत्र के लिए था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा संथाल परगना। तो झारखंड में यूल रूल अठारह सौ छप्पन किस क्षेत्र के लागू हुआ था? तो संथाल परगना हो जाएगा। और संथाल परगना मुख्यालय का मुख्यालय कहाँ पे है? दुमका। तो झारखंड के किस जिले में गौतम बुद्ध वन प्राणी अभ्यारण्य स्थित है? तो गौतम बुद्ध वन प्राणी अभ्यारण्य झारखंड के कौन से जिले में है? कोडरमा जिले में स्थित है। संथाली भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में किस साल शामिल किया गया? कौन से साल शामिल किया गया था? तो संथाली झारखंड की एकमात्र भाषा जो है आठवीं अनुसूची में शामिल है संथाली, जो 2003 में शामिल किया गया था। और आठवीं अनुसूची में मान्यता प्राप्त भाषाओं की संख्या कितनी है? 22 वर्तमान समय में। और जब संविधान लागू हो रहा था तो उस समय आठवीं अनुसूची में भाषाओं की संख्या कितनी थी? आठवीं अनुसूची में 14 और अभी वर्तमान में 22 है। और 2003 में संथाली को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया है, जो झारखंड की एकमात्र जनजातीय भाषा है। मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना की शुरुआत 2001 में हुई थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2001। मुख्यमंत्री विकास योजना किससे संबंधित है? तो मुख्यमंत्री विकास योजना किससे संबंधित है? तो मुख्यमंत्री पूरे राज्य के लिए होते हैं, तो, तो राज्य के सर्वांगीण विकास के लिए, यानी कि पूरी राज्य के विकास के लिए मुख्यमंत्री विकास योजना। झारखंड टूरिज्म होम स्टे योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो झारखंड टूरिज्म होम स्टे योजना की शुरुआत 2009 में हुई थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2009। जनजातीय परामर्शी परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो जनजातीय परामर्शी परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो मुख्यमंत्री होते हैं। जो, जो राज्य के मुख्यमंत्री हैं वही जनजातीय परामर्शी परिषद के अध्यक्ष होते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मुख्यमंत्री। तो झारखंड के किस क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है? तो झारखंड के कौन से क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है? तो इसका सही आंसर क्या है? तो झारखंड के राजमहल क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है। और राजमहल झारखंड के किस जिले में स्थित है? साहिबगंज जिले में स्थित है।
सन 1914 में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो 1914 में कौन सा आंदोलन हुआ था? ताना भगत आंदोलन। तो ताना भगत आंदोलन 1914 में हुआ था। तो 1914 में ताना भगत आंदोलन हुआ था, तो इसका नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो इसका नेतृत्वकर्ता जो थे जतरा भगत या तो जतरा उरांव थे। जो कब हुआ था ताना भगत आंदोलन? 1914 में। झारखंड का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? तो झारखंड का सबसे पश्चिमी जिला गढ़वा है। तो झारखंड का सबसे पश्चिमी जिला गढ़वा। और झारखंड अपने पांच पड़ोसी राज्यों से घिरा हुआ है। उत्तर में बिहार, दक्षिण में ओडिशा, पूरब में पश्चिम बंगाल और पश्चिम में उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। और गढ़वा जो है उत्तर प्रदेश को छूती है। तो उत्तर प्रदेश को छूने वाली झारखंड की एकमात्र राज्य है गढ़वा, और झारखंड की सबसे पश्चिमी जिला गढ़वा ही है। झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? लोथ जलप्रपात, लोथा जलप्रपात या बूढ़ा घाघ जलप्रपात। वो जो किस जिले में है? लातेहार जिले में। और किस नदी पे है? लो बूढ़ा घाघ नदी पे स्थित है। कोनार कुंड प्रोजेक्ट किस जिले में स्थित है? तो कोनार कुंड प्रोजेक्ट जो है झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो गिरिडीह जिले में स्थित है। तो इसका सही आंसर है गिरिडीह जिला। जयंत तालुकदार का संबंध किस खेल से है? तो जयंत तालुकदार का संबंध किस खेल से है? तीरंदाजी से है। इसका सही आंसर हो जाएगा तीरंदाजी। झारखंड में चौंतीसवां राष्ट्र खेल का शुभांकर क्या था? तो झारखंड में आयोजित चौंतीसवें राष्ट्र खेल का शुभांकर क्या था? छुआ। और छुआ क्या होता है? छुआ जो होता है हिरन का बच्चा। तो हिरन का बच्चा छुआ जो था चौंतीसवां राष्ट्र खेल का शुभांकर था। तो Tata iron and steel company का गठन कब किया गया था? तो Tata iron and steel company का गठन उन्नीस सौ सात में किया गया था। दामोदर नदी का उद्गम स्थल कहाँ पे है? तो दामोदर नदी का उद्गम स्थल कहाँ पे है? छोटा नागपुर का पठार। और छोटा नागपुर पठ, के पठार के लातेहार के टोरी क्षेत्र से है। तो टोरी क्षेत्र उसका सही आंसर है। छोटा नागपुर पठार के लातेहार के टोरी क्षेत्र, दामोदर नदी का उद्गम स्थल। रामगढ़ कांग्रेस अधिवेशन कब आयोजित हुआ? तो रामगढ़ कांग्रेस अधिवेशन कब आयोजित हुआ था? रामगढ़ में 1940 में आयोजित हुआ था। आपको यहाँ कमेंट करके बताना है। तो 1940 में जो रामगढ़ में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था वो, वो कांग्रेस का कौन सा नंबर का अधिवेशन था? कौन सा नंबर का अधिवेशन था?
मरांगोडा नीलकंठ हुआ के लेखक कौन है? तो मरांगोडा नीलकंठ हुआ के लेखक कौन है? महुआ मांझी। तो महुआ मांझी, डॉक्टर महुआ मांझी जो है मरांगोडा नीलकंठ हुआ के लेखक हैं। रांची कैथोलिक गिरजाघर की स्थापना कब हुई? तो रांची कैथोलिक गिरजाघर की स्थापना कब हुई, ये सवाल है। तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ नौ में। तो उन्नीस सौ नौ में रांची को कैथोलिक गिरजाघर की स्थापना हुई। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ से शुरू हुई? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में संपूर्ण सिंहभूम क्षेत्र में क्रांतिकारियों के प्रमुख नेता कौन थे? तो सिंहभूम क्षेत्र में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रमुख नेता कौन थे? तो अर्जुन सिंह। तो इसका सही आंसर है अर्जुन सिंह। और अर्जुन सिंह को गिरफ्तार करके कहाँ भेजा गया था? वाराणसी। तो बिरहोर का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो बिरहोर जो है झारखंड की एक आदिम जनजाति है। तो इसका शाब्दिक अर्थ क्या है? बीरहोर यानी कि जंगल का आदमी, बीर जंगल होर आदमी यानी कि बिरहोर जंगल का आदमी। झारखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो झारखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो इसका सही आंसर क्या है? प्रभात कुमार। तो प्रभात कुमार झारखंड के प्रथम राज्यपाल थे और प्रभात कुमार भारत प्रशासनिक सेवा के अधिकारी रह चुके हैं। छोटा नागपुर क्षेत्र ब्रिटिश शासन के अंतर्गत कब आया था? तो छोटा नागपुर का क्षेत्र जो है ब्रिटिश क्षेत्र के अंतर्गत कब आया था? सत्रह सौ पैंसठ में, जब ब्रिटिश कंपनी को सत्रह सौ पैंसठ में बिहार, उड़ीसा और बंगाल की दीवानी मिली थी, तभी छोटा नागपुर क्षेत्र भी ब्रिटिश शासन के अंतर्गत आ गया था सत्रह सौ पैंसठ। संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम कब लागू हुआ था? तो संथाल परगना काश्तकारी कानून कब लागू हुआ था? तो उन्नीस सौ उनचास। तो सही आंसर है उन्नीस सौ उनचास। छोटा नागपुर में विल्किंसन कानून कब लागू हुआ था? तो छोटा नागपुर में विल्किंसन कानून अठारह सौ चौंतीस में लागू हुआ था। तो इसका सही आंसर है अठारह सौ चौंतीस। बिरला तकनीकी संस्थान झारखंड के किस शहर में स्थित है? तो बिरला तकनीकी संस्थान झारखंड के किस शहर में है? तो रांची में स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा Ranchi. Gangs of Wasseypur film की पृष्ठभूमि कौन से राज्य से संबंधित है? तो गैंग्स ऑफ वासेपुर फिल्म की पृष्ठभूमि जो है किस राज्य से संबंधित है? झारखंड से संबंधित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा झारखंड। दामोदर घाटी निगम की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई। तो सही आंसर है उन्नीस सौ अड़तालीस होगा। और दामोदर घाटी निगम के अंतर्गत आठ बड़े बांध और एक अवरोधक बांध की स्थापना की गई। और दामोदर घाटी निगम का मुख्यालय कहाँ पे है? कोलकाता में स्थित है।
तो संथालों में संथाल गांव का प्रधान कौन होता है? तो संथाल गांव का प्रधान को क्या कहते हैं? तो संथाल गांव के प्रधान को मांझी कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा। तो संथाल गांव के प्रधान को क्या कहते हैं? मांझी। झारखंड में आदिवासियों के फूलों के त्यौहार को क्या कहा जाता है? तो झारखंड में आदिवासियों के फूलों के त्यौहार को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर क्या है? सरहुल। तो झारखंड में आदिवासियों के फूलों के त्यौहार को सरहुल के नाम से जाना जाता है। सोहराय किस जनजाति का सबसे बड़ा त्यौहार है? सोहराय जो है कौन से जनजाति का सबसे बड़ा त्यौहार है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? संथाल। और संथाल झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति वाली सबसे बड़ी जनजाति है। छोटा नागपुर का संथाल छो, छोटा नागपुर काश्तकारी कानून कब लागू हुआ था? तो छोटा नागपुर काश्तकारी कानून कब लागू हुआ था? तो उन्नीस सौ आठ में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ आठ। तो झारखंड उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र सीमा कितनी है? यानी कि झारखंड हाई कोर्ट के न्यायाधीश किस कितने साल में रिटायर होते हैं? तो बाईस साल, बासठ साल में। तो बासठ साल रिटायरमेंट की उम्र सीमा है। झारखंड सरकार की घोषणा के तहत स्वतंत्रता सेनानियों को पेंशन की राशि तीन हजार से बढ़ा के कितना कर दी गई है? तो स्वतंत्रता सेनानियों को पेंशन की राशि पहले तीन हजार मिलती थी, लेकिन अब बढ़ा के पाँच हजार कर दिया गया। कितना कर दिया गया? पाँच हजार। तो हिंदू कैलेंडर के अनुसार कर्मा महोत्सव कब मनाया जाता है? कर्मा जो है किस महीना मनाया जाता है हिंदू कैलेंडर के अनुसार? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? भादो महीने में मनाया जाता है हिंदू कैलेंडर के अनुसार। और हिंदू, आपको यहाँ पे एक सवाल का आंसर देना है, तो हिंदू कैलेंडर का पहला महीना कौन सा होता है? तो जनी शिकार कितने वर्षों के अंतराल में मनाया जाता है? तो जनी शिकार कितने वर्ष में मनाया जाता है? तो बारह वर्षों के अंतराल में जनी शिकार मनाया जाता है। जपला किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो जपला जो है सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। और जपला किस जिले में स्थित है? तो पलामू में स्थित है, जो सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। पलामू में किस तिलहन फसल की सर्वाधिक मात्रा में उत्पादन होता है? तो पलामू में कौन से तिलहन फसल का सर्वाधिक मात्रा में उत्पादन होता है? सरसों का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पे होता है? पलामू में, जो तिलहन के अंतर्गत आता है, तो उसका सरसों हो जाएगा। तो भारत में लाख के उत्पादन में झारखंड का स्थान कौन सा है? तो लाख के उत्पादन में झारखंड का, लाख के उत्पादन में झारखंड का स्थान पहला है। तो नटुआ किस प्रकार का नृत्य है? तो नटुआ जो है पुरुष प्रधान नृत्य है। तो नटुआ पुरुष प्रधान नृत्य है।
तो झारखंड में तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध जगह कौन सी है? तो घाटशिला। तो तांबे के लिए प्रसिद्ध खान कहाँ पे है? घाटशिला में स्थित है। तो भूमिज विद्रोह के नेता कौन थे? तो भूमिज विद्रोह के नेता कौन थे? गंगा नारायण सिंह। और भूमिज विद्रोह कब हुआ था? 1831-32 में हुआ था भूमिज विद्रोह, जिसके प्रमुख नेता गंगा नारायण सिंह थे। और इस विद्रोह को गंगा नारायण सिंह का हंगामा भी बोला जाता है। तो झारखंड का पहला कृषि विश्वविद्यालय कौन सा है? तो झारखंड का पहला कृषि विश्वविद्यालय कौन सा है? बिरसा कृषि विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना 1980 में हुई। हिंदू कैलेंडर के अनुसार सरहुल कब मनाया जाता है? तो हिंदू कैलेंडर के अनुसार सरहुल कब मनाया जाता है? तो चैत महीने में मनाया जाता है। तो इसका सही आंसर है चैत्र। तो हिंदू कैलेंडर के अनुसार सरहुल चैत महीने में मनाया जाता है। तो सिद्धो कान्हू का संबंध किस विद्रोह से था? तो इसका विद्रोह संथाल विद्रोह से संबंध था। और संथाल विद्रोह कब हुआ था? 1855 में। डोमकच क्या है? डोमकच जो है एक प्रकार का लोक नृत्य है। तो झारखंड में खेरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो खेरवार आंदोलन का नेतृत्व भागीरथ मांझी ने किया था। और कमेंट करके यहाँ आपको बताना है खरवार विद्रोह कब, कौन से साल हुआ था, इसका आंसर कमेंट करके देना है। तो अंग्रेजों के खिलाफ हथियार उठाने वाले पहले संथाल कौन थे? तो अंग्रेजों के खिलाफ हथियार उठाने वाले पहले संथाल कौन थे? तिलका मांझी। तो तिलका मांझी पहले संथाल थे जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ हथियार उठाया था। तो झारखंड के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? तो उत्तर में बता चुके बिहार राज्य स्थित है, बिहार उत्तर में स्थित है झारखंड के। तो झारखंड में किस स्थान पर दुनिया में दुनिया का सबसे बड़ा लोह एकल भंडार है? तो इसका सही आंसर क्या है? चिरिया। तो झारखंड के किस स्थान पे दुनिया का सबसे बड़ा एकल लौह भंडार स्थित है? चिरिया। और चिरिया कहाँ पे है? सिंहभूम में। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति झारखंड से कहाँ शुरू हुई थी? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति झारखंड में कहाँ से शुरू हुई थी? कहाँ से शुरू हुई थी? रोहिणी ग्राम देवघर से। तो रोहिणी ग्राम देवघर से झारखंड में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हुई थी। तो ये थे झारखंड GK 1500 महत्वपूर्ण प्रश्नों का पार्ट टू। अब अगले पार्ट में और कुछ महत्वपूर्ण सवाल के साथ मिलते हैं, तब तक पिछला वीडियो देख।